कि यस्ताने पूछा है कि सर्ये कैसे पता चलेगा कि हम बैटर कैसे हैं अ उन्लाइन बाले इस सर्च में तो यह है इस कॉम्पूपिशन में बाल बराबर बाल जितना होता इतना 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 अतना अंतर है इस्टुरेंट से आपको किसी भी अंतर को पाठना होगा मान लो आप ऑनलाइन ले रहे हैं जब तक अत्यंत मजबूरी ना हो तो ऑफ-लाइन में जाएं इतने हजारों लोग थोड़ी पढ़ाए जा रहे हैं आप नौलेज तो ले सकते हो लेकिन चूंकि आपको तो पचास हजार में मात्र दोसों में आना है तो आप कैसे कर सकते हैं आपको तो पचास हजार में दोसों में आना है उसमें भी आप कहीं जौब करते हो आठ गंटे आप जौब करते हो और एक इस्टुरेंटल रातों दिन एक कर रहा है तो तुम्हा तुम्हें पीछे क्यों नही शुमने खाना भी खुद बनाते हो कपड़े रगते भी खुद दोते हो इसमें भी समय जाता है उर्जा भी जाती है हमारे पास दो चीज्ञेएं बहुत सी मितने समय और ऊर्जा आपको पता जिसे आप मोबाईल चार्ज करते हैं तो लंबी बैटरी चले तो आप क्या करते है मोबाइल मैं से नेट को बंद कर देते हैं कि जब चला लेंगे जब जरूरत होगी क्यों बैटरी लब्लेगे क्योंकि उस बैटरी में इस्टोर्ड इनर्जी सीमित है आप वीडियो करेंगे देखेंगे आप वीडियोग्राफी करेंगे तो क्या होगा इनर्जी जदा जाएगी ना जदा कंजूम होगी आपको वो सब काम छोडने होंगे जो काम आपकी इनर्जी को और आपके टाइम को कताई लेते हैं आप बहुत उंचा बनना चाहते हैं आप society में बहुत उच्छा बनना चाहते हैं तो आपको ये तपश्या करनी ही पड़े क्यों कपड़े धोने में टाइम खराब किया कपड़े धोने में यदे पूरे साल के कपड़े धोने में मैं कहरा महीने में कपड़े धोने कि कोई 200-00-300 रुपए ले लेता हो और 500 ले लेता हो पूरे साल में आपके 6000 रुपए लगे 6000 रुपए बचा ने हैं क्या RJS का 6000 रुपए की कीमत है क्या, खाने के टाइम को काना खुद ही बनाते हो क्यों बना रहे हो दूसरा बना दे गा ना, 1000 रुपे महिने ले रहा है तो 12,000 की ही कीमत है क्या ये सब चीजे आपको तै करनी पड़ेंगी और ये सब चीजे में क्यों नहीं बताता, इस्ट्रुएंट को लगता है यार हम कैसे हो पाएंगे, ये सच है कॉम्प्टीशन में ये सब चीजे हैं आपको बहतर से बहतर कोच को अड़प्ट करना पड़ेगा आप सोचते हो ये तो 20,000 रुपे महंगा कोच है, ये 20,000 सस्ता है क्यों? 20,000 की कीमत है क्या? RJS की, डेड़ लाग रुपया तनखा की सुरुआत होती है, नहीं होंगे उतने पैसे, नहीं मिलेंगे उतने लेकिन चुक्कि तुम्हें विश्वास नहीं है कि तुम सलेक्ट हो जाओगे इसलिए तुम हर चीज़ में कटवती करते हैं, पैन खरीदोगे तो 2 रुपे वाला, कौपी लाओगे तो 5-7-10 रुपे की जो आती होगी सबसे सस्ती, महां जाके सस्ती की बात करते हैं, सस्ती नहीं चलेगी तो मैं पहले तो विश्वास पैदा करना पड़ेगा कि मैं सलेक्ट हो रहा हूँ, और विश्वास कैसे होगा, सुभई बैठ जाएए आँखें बंद करके, आटो सजेशन देना चाहिए, कि मैं मजेस्टेट बनना हूँ जैसे ही आप सजेशन देंगे न मैं मजेस्टेट बन गया हूँ आरजेस बन गया हूँ तो ऐसे ही आटो सजेशन में ततकाल मन आपको बेबगू बना रहा है कहीं नहीं बनना मन आपको तथकाल कहेगा क्योंकि वो यथार्थ बताएगा आपको चूंकि आप उसके अनुरूप काम करना ही रहे क्योंकि वो लेबल को जानता है जैसे आटो सजेशन सुरू होंगे आपके काम बढ़ते चले जाएगे नहीं यार मैं ये टाइम बेस नहीं कर सकता मैं ये नहीं कर सकता फिर आटो सजेशन से आपका अपने आप उस प्रक्रिया के हो जाएंगे नहीं यार मेरे को तो होगी ये कोचिंग सस्ती मैं नहीं जा रहा होगी ये कौपी सस्ती नहीं लेनी मेरे को बहतर लेना है मुझे बैं बनी ही जाओंगा जब आटो सेजेशन होगा तो फिर आप ये समझाता बादी चीज़े हैं ना उन्हें त्यागना सुरू करेगी कोई बाद नहीं मैं करजा ले लूँगा करजा चुका दूँगा मेरे को पूरा बिस्वास है ज़िए कि मैं सेलेक्ट हो जाओंगा जिस दिन तुम्हारा मन आपसे बिस्वास में भर जाए है लबालब तब आप सेलेक्ट हो रहे हो तब आप उसके अनुरूप वर्ड कर रहे हो कोई रोक में कोई रुकावट नहीं है कई लड़कियां आती हैं मेरेड हैं वो कहती हैं सर हमारी समस्या है हमारे हैस्पेंड ये वो इनका कोई इलाज नहीं है मेरे पास मैं उनके लिए कुछ कर नहीं सकता उनकी समस्याओं का समाधा नहीं है मेरे पास क्योंकि मैं तो समाधान इतना ही कर सकता हूँ एविडेंस बढ़िया से बढ़िया कराके उस लेबल पर आ सकता हूँ आपकी पर्टिकलर समझ जा हैं तो आपको ही सौल्व करने परेंगी जो क्या भी देता हूँ ऐसा कर लो वैसा कर लो लेकि भू जानती हैं उनके परिस्टियों के साथ यह खुद समाधान फोड़ने पड़े इस ता असली बात यह है वैसे हम ऑल्लाइन में देते हैं वैं चूब ओल्लाइन दुन्या पर रुके लोग चला रहे हैं हम भी चला रहे हैं और बहुत सारे बच्ची दुड़े हुए वना तो किसी से है नहीं लेकिन जो सेलेक्शन वाला इस्पूरेंट है ना उनलाइन से सेलेक्ट नहीं होगा क्यों क्योंकि आबश्यक्ता यह है कि रोज टेस्ट हो रहा है जी डीडिप वोट डीटीपी हो रही है यह हो रहा है उनना है चुनते सुनते हमें समझ में आता रहेगा कुछ नहीं समझ में आ रहा है आपको पता ही नहीं चलेगा कभ थोड़ी दिर बाद जब क्लास बंद होगी जब आवाज बंद हो जाइं मोगां कि तब आप सूचो चुगए क्या आपने यह ओन्लाइन भी ले रहे हो तो आपको करना क्या चाहिए था आपको एक लैप्टॉप खरिदना चाहिए था लैप्टॉप पर आपका मेज कुर्शी पर लैप्टॉप उचियर पर वहीं बैठ के पढ़ना चाहिए था घर में क्लास्रूम बनाना चाहिए था आप मोबाइल से पढ़ रहे हो और आप सोचते हो कि आप सेलेक्ट हो जाएंगे वो खर्चा आपको वहां करना पड़ाएगा लैपटॉप में नहीं आपकी दूसरी एक समस्या आती है यहां तो आप कर सकते हो अब कैसे कंटिनुएशन में घं घंटों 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 लैपटॉप के सामने किसी के टीचर की सकल देख सकते हो तो कॉमप्टीशन नहीं होता अठीक है विकल पागया है वेग्यानिक चीजों का उपयोग होना चाहिए जिस दिन नहीं है हमारी कोई ऐसी सितिय है चलो आज हम ऑनलाइन क तभी कभी का ठीक रहता है लेकिन प्रत दिन नहीं है आपको ये समझना होगा कि ये सरस्वति मंदिर है मंदिर में रोज जाना हैकं कब तक जाना है कोर्स पूरा होने तक जैसे यह बही एक क्या और पर्षा कि इस लाइख और यस बन्येर प्रोग़ ओने मरण चलाए अब होगा गया थोड़े दिन में फिर भूल जाओ गए उस को फिर को यार चलो कहीं दूसरी जगह देखते हैं कहीं का नहीं बिल्कुल वही चीज हो जाएगी वह से कहानी सुनाते हैं कि एक आदमी यहां 20 फुट गड़ा खोथता है यहां पानी नहीं निकलता फिर वह दूस इसा भी करते हैं कभी यह सब्ज़ेक्ट पढ़ लिया थोड़ी दिर यह पढ़ लिया वह सबसे बुरी सब्जेक्ट पढ़ रहे हुँ नौ एक ही पढ़ो दो सब्जेक्ट एक ही सेमेल्टिनेस पढ़ने का कोई मतलब नहीं रहता है अब जैसे मैं तीन तीन गंडे चार चार गंडे तक अब तो खेर मेरा कम कर दिया फहले मैं में और आपके मेंटल लेवल में जमीन आस्मान का अंतर है आप कहीं मैंच नहीं करते कहीं सेल्फ इस्टेडी नहीं होती है आपको कोच को फॉलो करना पड़ेगा कोच आपको एक व्यक्ति है जो एक्सपर्ट है अपने समय में कंटिनु बहुत लंबे को ह।ulf सेल्फ आपसे जादा दूर ही तक दिखाई दे रहा है एक फूर म if趣, फूर का दिखाई दे रहा है वह बच्छ को वहां तक जानता है आप सिर्फ ढ़ा जानता कंटर सिर्फ यह है यहां खड़ा हूं रिप नीचे क unl़े तो उन्चाई फूरी सी जादा है जादा होने का कारण है एक लंबा समय ये तो उस वज़े से उसको follow करना चाहिए आप देखते हैं खेल क्या चीज है यहां तो बहुत सारी चीज है इनमें लोग से self study की सोचते हैं यहां तो second चीज हैं जैसे किस्थी हो गहीद दोड़ना हो गया यह तो खेल एकी तरह की चीजारह की चीज का ही repeat कराता रहता है अब ना बेंऍद्रह का ben now सुना था हैं इंडिया में नहीं मिला कि इंडिया मैं उस लैबल का नहीं है इसलिए मुझे European Countries के लोग इतने ज़्यादा devoted हैं उसके प्रते वो दसीयों लोगों को पीस्यों लोगों को नहीं सिखा रहे होते हैं उनकुछ लोगों को तो उसके लिए मैं वहां गया वोले कि उस जिस हाथ रखबा के हमारे गुरुजी करबाया करते थे जिस कोच की बाते थे उसमें गड़ी डलबा दी उन्होंने जाम हो गई उंगली और ये सिर्फ एक ही काम तो करना था का और इतना meditation कराते थे जबकि meditation इंडिया की चीज़ है क्योंकि आदमी वो बताते हैं मैं उनकाADE सुनना था